देश में कोरोना संकट के बीच राजनितिक बयानबाजी भी तेज होती जा रही है कोटा में फंसे बिहार के चात्रों को लेकर जारी गतिरोध कायम है एक तरफ जहां राजे सरकार की ओर से चात्रों को लोकडाउन के बीच वापस लाने से मना किया जा रहा है तो वहीं कॉंग्रेस प्रवक्ता जैवीर शेरगिल ने कहा कि नितीश कुमार कोटा में फसे बच्चों के भविश्य और वर्तमान के साथ खिलवाद कर रहे हैं कहा जाता है इंसान का अस्री चरित बुरे वक्त में सामने आता है आज बिहार के जो बच्चे कोटा में जो छात्र फसे हुए हैं उनकी मदद ना कर नितिश बाबू ने थाबित कर दिया है कि उनकी सरकार केवल मौका परस्ती वली राजनीपी में विश्वास रखती है एक तरफ बिहार के छात्र लगा रहे हैं मदद की गोहार दूसरी तरफ सो रही है नितिश बाबू और भाजपा की सरकार आज नितिश बाबू को उत्तर देना चाहिए कि क्यूं उन्हों ने इन छात्रों को भगवान भरों से छोड़ दिया है के बसिस नहीं हैं के साधन नहीं हैं अगर बाकी राज्य बच्चों को वापिस ला सकते हैं तो वो क्यूं नहीं ला सकते सबके तो ये है मिटिश बाबू ने आज इन चातरों को उनके अपने हाल पे छोड़के बिहार के वर्तमान और बिहार के भविष्ची के साथ एक घिनोना खेल खेला है आज उनकी मदद ना कर निटिश बाबू ने, उसाशन बाबू ने उनके बारे जो कहा जाता है गल्यारों में उसी बात पर मोहर लगा दी है कि बिहार में ऐसा कोई बचा नहीं जिसको नितिश बाबू ने ठगा नहीं अभी भी वक्त है जाग जाएए बिहार के वर्तमान और भविश्य और उनके माबाप से ऐसा घिनाना खेल मत खेलिए बच्चों को जल्द से जल्द कोटा से वापिर बिहार लाएगे राजस्थान में कोरोना का दाइरा बढ़ता ही जा रहा है